हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का Internet की नई क्लास में। दोस्तों, आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो जानना चाहते हैं कि jan seva kendra पर कौन-कौन से काम होते हैं और वो काम जो है कैसे किए जाते हैं। आज की ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, खास करके उन लोगों के लिए जो कंप्यूटर सीखने के बाद jan seva kendra खोलना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर सीख रहे हैं या फिर सीख चुके हैं और आप एक jan seva kendra खोलना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। ये वीडियो थोड़ा लंबा तो हो जाएगा, लेकिन इस वीडियो के अंदर jan seva kendra पर जो भी काम किए जाते हैं वो सभी काम और वो सभी वेबसाइट जिनके द्वारा jan seva kendra पर काम किए जाते हैं उन सभी के बारे में इस वीडियो के अंदर आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। जैसा कि आप सबसे पहले तो ये डेमो देख लीजिएगा। यहाँ पर मैंने आपके लिए स्लाइड बाय स्लाइड सारी चीजें बनाई है। एक एक करके हम लोग हर एक स्लाइड के बारे में अच्छे तरीके से सीखेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE तो आप जरूर करिएगा। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि jan seva kendra पर जो भी काम होते हैं उसका एक छोटा सा पोस्टर आपको दिखाई दे रहा होगा और इस पोस्टर पर कुछ काम भी लिखे गए हैं, जैसे कि आधार कार्ड हो, पैन कार्ड, पासपोर्ट सेवा, ड्राइविंग लाइसेंस, आजाद निवास, रेलवे टिकट, बिजली बिल, फोटोकॉपी करना, लेमिनेशन करना, इसके अलावा जन्म या मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना, इसके अलावा और भी बहुत सारे काम यहाँ पर लिखे गए हैं। यही नहीं, इसके अलावा और भी बहुत सारे काम जो है jan seva kendra पर होते हैं, जो कि आगे आपको पता चल जाएगा। तो हम लोग जो है बारी बारी से करके एक एक करके जो है सभी के बारे में अच्छे तरीके से समझेंगे और उनकी मैं आपको वेबसाइट भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आधार कार्ड का काम करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, आधार कार्ड का काम करने के लिए आपको इन दो वेबसाइट पर जाना होता है। जितने भी jan seva kendra वाले हैं, जो jan seva kendra चलाते हैं, वो इन्हीं वेबसाइट का इस्तेमाल करके आधार कार्ड का काम करते हैं। अगर आपको आधार कार्ड डाउनलोड करना है या फिर पीवीसी यानी प्लास्टिक वाला आधार कार्ड मंगाना है, या फिर आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, या फिर आपके बैंक खाते के साथ आधार कार्ड लिंक है कि नहीं, इसके अलावा अगर आपका आधार कार्ड खो गया है, आपको आधार नंबर नहीं पता है, तो आप इसी वेबसाइट से पता करेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी सुविधाओं का लाभ जो है आप इन दोनों वेबसाइट से ले सकते हो। वैसे मैंने इन दोनों वेबसाइट के ऊपर एक अच्छा सा वीडियो भी बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो ऊपर मैं आई बटन में और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। उस वीडियो को देखने के बाद आप पूरी तरीके से समझ जाएंगे कि आधार कार्ड की ये जो वेबसाइट है, इनका इस्तेमाल करके आप आधार कार्ड के कौन-कौन से काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर बस आपको इतना समझना है कि अगर आपको आधार कार्ड का कोई भी काम करना है तो आपको इन दो वेबसाइट पर जाना होता है। ये आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके अलावा दोस्तों अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं कि अगर हमको पैन कार्ड का काम करना है, जैसे नया पैन कार्ड बनाना हो या फिर पैन कार्ड में करेक्शन करना हो या फिर पैन कार्ड डाउनलोड करना हो या फिर और भी पैन कार्ड के जो भी काम होते हैं वो अगर करना हो तो कैसे करेंगे और कौन सी वेबसाइट है। तो देखिए, पैन कार्ड जो है केवल दो ही कंपनियां बनाती हैं, पहली है एनएसडीएल और दूसरी है यूटीआई। जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो इन्हीं दोनों का इस्तेमाल करके नया पैन कार्ड बनाते हैं या फिर पैन कार्ड में कोई भी करेक्शन करना हो या फिर पैन कार्ड खो गया हो उसे डाउनलोड करना हो तो वो इसी वेबसाइट से जो है डाउनलोड करते हैं। इस वेबसाइट पर जाने के लिए बस आपको जो है गूगल में एनएसडीएल लिखना है, आप एनएसडीएल की वेबसाइट पर आ जाएंगे, नीचे आ जाएगी। और अगर आप यूटीआई की वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो यूटीआई लिखेंगे तो यूटीआई की वेबसाइट पर आ जाएंगे। या फिर अगर आप जो है डायरेक्ट पैन कार्ड अप्लाई लिख देते हैं तो यहाँ पर जो है एनएसडीएल और यूटीआई की वेबसाइट दोनों आ जाती है। आप जिस भी वेबसाइट पे जाना चाहें जा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक खास बात बता देना चाहता हूँ कि ज़्यादातर जो पैन कार्ड है ना वो एनएसडीएल की वेबसाइट से बनाए जाते हैं। इसके अलावा जो पैन कार्ड बनाए जाते हैं वो एक सौ छह रुपये नब्बे पैसे में बनाए जाते हैं, यानी एक सौ सात रुपये में आपका पैन कार्ड बन जाता है, चाहे आप एनएसडीएल से बनाएं चाहे यूटीआई से बनाएं। और मैं आपको बता दूं कि अक्सर आपने देखा होगा कि jan seva kendra पर एक इंस्टेंट पैन कार्ड आपको बना के दिया जाता है, यानी कि काफ़ी सारे लोगों को पैन कार्ड की जल्दी से जल्दी ज़रूरत होती है और वो लोग जो है जल्दी से पैन कार्ड बनवाने के लिए आधार कार्ड के थ्रू पैन कार्ड बनवा लेते हैं। तो जो आधार कार्ड के थ्रू पैन बनाती है वो है इनकम टैक्स की वेबसाइट, जिसे बोलते हैं ई फाइलिंग वेबसाइट। इस वेबसाइट के थ्रू जो है आप अपने आधार कार्ड के थ्रू ही इंस्टेंट पैन कार्ड बना सकते हैं। केवल 10 से 15 मिनट के अंदर आपका पैन नंबर जनरेट हो जाएगा, उसको जो है आप प्रिंट करवा करके पैन कार्ड को यूज कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप आधार कार्ड के थ्रू ई फाइलिंग वेबसाइट से पैन कार्ड को बनाते हैं तो यहाँ पर बिल्कुल फ्री में पैन कार्ड बन जाता है। लेकिन अगर आप जो है ई फाइलिंग वेबसाइट से पैन कार्ड बनाते हैं तो वो आपके घर पे फिजिकल नहीं आता है, यानी प्लास्टिक वाला कार्ड नहीं आएगा। अगर आपको प्लास्टिक वाला पैन कार्ड घर पे मंगाना है तो आपको एनएसडीएल या फिर यूटीआई की वेबसाइट पर ही जाना है। पचास रुपये का चार्ज आपसे फिर भी लिया जाएगा पैन कार्ड प्लास्टिक वाला घर पे लाने के लिए, वो चार्ज देना होगा तभी जो है आपके घर पे प्लास्टिक वाला कार्ड आएगा। इसके अलावा ई फाइलिंग वेबसाइट से और भी बहुत सारे काम किए जाते हैं, जैसे कि अगर आपके पैन कार्ड के साथ आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आप इसी वेबसाइट से लिंक करेंगे। आप अपना भी कर सकते हैं और दूसरों का भी कर सकते हैं। आपका पैन कार्ड वेरीफाई करना हो तो आप यहीं से करेंगे। इसके अलावा इनकम टैक्स रिटर्न स्टेटस देखना है तो आप यहीं से करेंगे। इसके अलावा आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक हुआ है कि नहीं, अगर उसका स्टेटस चेक करना है तो आप यहीं से करेंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारी सुविधाएं जो है ई फाइलिंग वेबसाइट पर भी दी गई हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अगर आपको पैन कार्ड का कोई भी काम करना है, आप jan seva kendra खोल रहे हैं तो आपको दो वेबसाइट को हमेशा याद रखना है, एनएसडीएल और यूटीआई।
और ई फीलिंग वेबसाइट को भी याद रखिएगा, क्योंकि ये भी वेबसाइट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी सारे कस्टमर ऐसे आ जाते हैं जिनको जल्दी से जल्दी पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है, तो आप यहाँ से जो है उन्हें केवल 10 से 15 मिनट में ही पैन कार्ड को बना करके उन्हें प्रिंट करके दे सकते हैं। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि एनएसडीएल से या फिर यूटीआई से पैन कार्ड कैसे बनाया जाता है, तो उसके ऊपर मैंने पहले से ही वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन में या फिर नीचे जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करते ही आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब हम लोग जो है बात कर लेते हैं कि अगर आपको वोटर कार्ड का काम करना है तो कैसे आप कर सकते हैं, या फिर जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो लोग जो है वोटर कार्ड का काम कैसे करते हैं। जैसे कि नया वोटर कार्ड बनाना हो, वोटर कार्ड में कोई करेक्शन करना हो, वोटर कार्ड डाउनलोड करना हो, तो ये सारा काम जो है jan seva kendra वाले कैसे करते हैं और आप कैसे करेंगे। इसके लिए दोस्तों आपको वोटर कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जो कि है W W dot N V S P dot in. जैसे ही आप गूगल में N V S P dot in भी लिख देंगे तो भी वोटर कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, या फिर अगर आप गूगल में जाकर के वोटर कार्ड सिर्फ लिख करके सर्च करेंगे तो भी जो है N V S P dot in की ऑफिशियल वेबसाइट आएगी, यानी कि नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। इस वेबसाइट को जब आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ से जो है आप वोटर कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, एक नया वोटर कार्ड बना सकते हो। वोटर कार्ड में कोई गलती है अगर उसे सही करना है तो आप इसी वेबसाइट से सही कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों वोटर कार्ड की एक एप्लीकेशन भी है जो कि आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, उसका इस्तेमाल करके भी आप जो है ये सारा का सारा काम कर सकते हो। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर आपको वोटर कार्ड का कोई भी काम करना है तो आपको जो है इस पोर्टल पे जाना होगा N V S P dot in पे, या फिर मैंने आपको बताया कि वोटर कार्ड की एक एप्लीकेशन है उसका भी इस्तेमाल करके लोग करते हैं। जितने भी jan seva kendra वाले हैं जो वोटर कार्ड का काम करते हैं वो इसी वेबसाइट से करते हैं। अब दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि आखिर jan seva kendra वाले आधार कार्ड से पैसे कैसे निकालते हैं, और अगर आप भी जो है आधार कार्ड से पैसे निकालना चाहते हैं, लोगों को आधार एटीएम की सर्विस देना चाहते हैं, तो आप कैसे जो है अपने jan seva kendra पर आधार एटीएम सर्विस को चालू कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, जितने भी jan seva kendra वाले हैं जो आधार कार्ड से पैसे निकालते हैं, उन लोगों ने किसी न किसी कंपनी की एपीएस सर्विस ली हुई है। एपीएस सर्विस का मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। जिस भी बैंक का जो है आप एपीएस सर्विस लेना चाहते हैं उस बैंक की तरफ से आपको जो है एक आईडी और पासवर्ड दिया जाता है। आईडी और पासवर्ड लेने के बाद उसी बैंक की एक एप्लीकेशन होती है, उस एप्लीकेशन में आपको आईडी और पासवर्ड डालना होता है और उसी एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके आप कस्टमर के आधार कार्ड से अंगूठे लगा करके उसके पैसे निकालते हैं। अब सवाल ये भी बनता है कि कौन-कौन सी ऐसी कंपनियां हैं या फिर कहें बैंक हैं जो एपीएस की सुविधा देती हैं। तो आज के समय में लगभग सभी बैंकें जो हैं एपीएस की सुविधा देती हैं, चाहे स्टेट बैंक हुआ, चाहे यूबीआई, चाहे पंजाब, चाहे bank of Baroda, ICICI bank, ये सभी सरकारी बैंकें जो है एपीएस की सुविधा देती हैं। लेकिन सरकारी बैंकों से एपीएस की सुविधा लेना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि सरकारी बैंकें जो है सभी लोगों को जो है एईपीएस की आईडी और पासवर्ड नहीं देती है। आपने अपने मार्केट में देखा होगा कि केवल दो से चार लोगों को ही जो है सरकारी बैंकों का एपीएस का आईडी और पासवर्ड होता है और केवल दो से चार जगहों पर ही जो है सरकारी बैंकों का मिनी बैंक होता है, जहां से लोग आधार कार्ड से पैसे निकालते हैं। लेकिन दोस्तों बहुत सारी जो है प्राइवेट बैंकें भी हैं, जैसे फिनो मित्रा बैंक हो गया, पेनियर बाई हो गया, स्पाइस मनी हो गया, एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया। इसके अलावा और भी बहुत सारे जो है प्राइवेट बैंक हैं जो आपको एपीएस की सुविधा देती हैं। ये जो तीन मैंने आपको बताए हैं ये अपने आप में एक पॉपुलर बैंक हैं और ज़्यादातर लोग जो है इन्हीं तीनों का इस्तेमाल करते हैं। आप इनमें से किसी भी एक का जो है आईडी और पासवर्ड लेकर के अपने jan seva kendra पर आधार कार्ड से पैसे निकालने का जो बिजनेस है उसे शुरू कर सकते हैं। कस्टमर के पैसे निकाल करके अच्छी खासी कमाई भी कर सकते हैं। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इसका आईडी और पासवर्ड कैसे मिलता है या फिर जो है आधार कार्ड से पैसे कैसे निकाले जाते हैं, तो इसके ऊपर मैंने पहले से ही वीडियो बनाया हुआ है, ऊपर आई बटन में या फिर नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको पासपोर्ट का काम करना हो तो आप कैसे करेंगे या फिर जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो लोग पासपोर्ट का काम कैसे करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो लोग जो है पासपोर्ट का काम जो है passport India dot G O V dot in की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी वेबसाइट का इस्तेमाल करके करते हैं। नया पासपोर्ट बनाने से लेकर के जितने भी पासपोर्ट संबंधित काम होते हैं वो इसी वेबसाइट के जरिए किए जाते हैं। इस वेबसाइट पर जाने के लिए आपको गूगल में सर्च करना है पासपोर्ट इंडिया। इसके बाद जो है passport India dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी, जिसपे आपको लिखा होगा पासपोर्ट सेवा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद जो है आप passport India dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन। आप इस पर क्लिक करके एक नए पासपोर्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस वेबसाइट से पासपोर्ट बनाने के लिए आपको पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर फीस देनी होती है। जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो सभी लोग जो है इसी वेबसाइट से पासपोर्ट बनाने का काम करते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि jan seva kendra वाले ड्राइविंग लाइसेंस का काम कैसे करते हैं और अगर आप करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। तो देखिए, ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का काम हो या फिर उसे रिन्यू करने का काम हो या फिर लर्निंग लाइसेंस बनाने का काम हो, यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस का जितना भी काम है ना, वो एक वेबसाइट है Parivahan dot G O V dot in, इसी वेबसाइट के जरिए किया जाता है। पूरे इंडिया में केवल यही एक वेबसाइट है जहां पर आप जा करके एक नया ड्राइविंग लाइसेंस बना सकते हैं, लर्निंग लाइसेंस बना सकते हैं और जितने भी jan seva kendra वाले हैं इसी वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए आपको गूगल में जाना है, परिवहन लिखना है, इसके बाद परिवहन सेवा लिख करके आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप परिवहन सेवा की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ से आप लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो कुछ भी लाइसेंस संबंधित काम है वो इसी पोर्टल से किया जाता है। दोस्तों, मैं जितनी भी जानकारियां आप सभी लोगों को बता रहा हूँ ये मैं आपको थोड़ा-थोड़ा हिंट दे रहा हूँ। अगर आप इनके बारे में पूरा जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट में मैंने आपको एक ऐसी बात बताई है जिससे आप जो है इन सभी जानकारियों को पूरा विधिवत तरीके से, अच्छे तरीके से सीख सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक का जरूर देखिएगा, आपको बहुत सारी चीजें इसमें सीखने को मिलेगी। विडियो पसंद आ रहा हो तो LIKE SHARE SUBSCRIBE कर लीजिएगा। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि आय जात निवास प्रमाण पत्र कैसे बनाया जाता है। तो देखिए, इंडिया के अंदर काफी सारे स्टेट हैं और हर एक स्टेट के लिए अलग-अलग वेबसाइट बनाई गई है आय जात निवास बनाने के लिए। तो मैं आपको केवल एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं। उस वेबसाइट पर आप इंडिया के किसी भी राज्य से रहने वाले हैं, उस वेबसाइट पर जाने के बाद आप अपने राज्य की वेबसाइट को वहां से ढूंढ सकते हैं और अपने राज्य का आय जात निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं। जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो लोग क्या काम करते हैं कि जिस भी राज्य के रहने वाले हैं, जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूं और मैंने उत्तर प्रदेश में आजमगढ़ जिले में मान लीजिए मैंने जो है एक jan seva kendra खोल दिया है, तो मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ तो मुझे जरूर पता होगा कि उत्तर प्रदेश में किस वेबसाइट से जो है आय जात निवास बनाए जाते हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश में जो है ई डिस्ट्रिक्ट से और ई साथी से दो वेबसाइट है, इन दोनों वेबसाइट से जो है आय जात निवास बनाए जाते हैं। इसी तरीके से दोस्तों जब आप jan seva kendra का काम करना शुरू करेंगे तो आपको जो है अपने स्टेट की वेबसाइट पता चल जाएगी। लेकिन सवाल अभी का आता है कि अभी जो है आपको आपके स्टेट की वेबसाइट कैसे पता चलेगी। तो उस कंडीशन में आपको जो है India dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट है, पूरे इंडिया के लिए है, आपको जो है इसी वेबसाइट पर चलना है। तो मैं चलिए आपको पूरा डिटेल में सर्च करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपको गूगल में आना है और लिखना है इंडिया डॉट जी ओ वी। आप इंडिया जी ओ वी भी लिख देंगे तो भी काम हो जाएगा। इसके बाद आपके सामने जो है W W dot India dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट मिलेगी, आपको जो है इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आप India dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब जो भी प्रमाण पत्र आपको बनाना है, जैसे कि अगर आपको जात प्रमाण पत्र बनाना है तो यहाँ पर ये जो सर्च बार दिया है इस पर आप क्लिक करेंगे, कास्ट सर्टिफिकेट लिखेंगे। और अगर आपको इनकम बनाना है यानी आय प्रमाण पत्र बनाना है तो इनकम सर्टिफिकेट, और अगर आपको निवास प्रमाण पत्र बनाना है तो आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट यहाँ पर लिखेंगे। जैसे कि मैं आपको लिख करके दिखा देता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट लिखने के बाद अब जो है हमें सर्च कर देना है। इसके बाद जो है सर्च रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा, अलग-अलग जगह की वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। जैसे कि देखिए दिल्ली की है, झारखंड की है, ये वाली वेबसाइट है जो R T P ये बिहार की वेबसाइट है, ई डिस्ट्रिक्ट जो है यूपी की वेबसाइट है। इसी तरीके से आपको जो है यहाँ पर अलग अलग स्टेट की वेबसाइट मिलेंगी। जैसे कि देख सकते हो तेलंगाना की है, केरला की है। अगर आपकी वेबसाइट यहाँ पर नहीं मिल रही है आपके राज्य की तो आप दूसरा पेज यहाँ से खोल लीजिएगा, तो दूसरे पेज में आपकी स्टेट की जो है वेबसाइट मिल जाएगी। अगर आपको जो है फिर भी यहाँ पर ढूंढने में परेशानी हो रही है, आपके स्टेट की वेबसाइट नहीं मिल रही है, तो आप एक काम कर सकते हैं कि ये जो आपने कास्ट सर्टिफिकेट लिखा है ना, इसके बाद जो है आप अपने स्टेट का नाम लिख दीजिएगा। जैसे कि मैं लिख देता हूँ बिहार, मैंने लिख दिया बिहार और मैं सर्च कर देता हूँ तो बिहार की जो भी वेबसाइट होगी जो जात प्रमाण पत्र बनाती है वो हमारे सामने आ जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो, जब आप इस वेबसाइट पर क्लिक करोगे तो आप जो है डायरेक्ट बिहार की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे, जहां से जो है आप आय जात निवास आराम से जो है यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। इसी तरीके से मान लीजिए अगर आप जो है यूपी के रहने वाले हैं तो आप यहाँ पर यूपी लिख देंगे और इसके बाद जो है सर्च कर देंगे तो आपके सामने यूपी की जो है वेबसाइट आ जाएगी। आप इस पर क्लिक करके यूपी की वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ से जो है आय जात निवास के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप अदर स्टेट के रहने वाले हैं तो आप अपने स्टेट का नाम यहाँ पर लिख देंगे। इसके अलावा दोस्तों jan seva kendra पर आपने देखा होगा कि जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र भी बनाया जाता है। तो अगर आपको ये भी बनाना पड़ गया है और आप ये जानना चाहते हैं कि कैसे jan seva kendra वाले बनाते हैं तो वो चीज़ आपको यहीं पर आकर के सर्च कर लेनी है। वो चीज़ भी जो है आपको यहीं पर मिल जाएगी। बस आपको यहाँ पर लिखना है, जैसे अगर आपको डेथ सर्टिफिकेट बनाना है तो आप डेथ सर्टिफिकेट लिखेंगे। डेथ सर्टिफिकेट लिखने के बाद अब आपको सर्च कर देना है। इसके बाद जो है आपके सामने डेथ सर्टिफिकेट बनाने के काफ़ी सारी वेबसाइट मिलेंगी, अलग अलग स्टेट की अलग अलग वेबसाइट मिल जाएंगी। अगर आपकी स्टेट की यहाँ पर वेबसाइट नहीं मिल रही है तो फिर वही काम कर देना है। लिखने के बाद अब आपको अपने स्टेट का नाम लिख देना है, जो भी आपके स्टेट का नाम है। इसके बाद जब आप सर्च करोगे तो आपके स्टेट का जो है यहाँ पर वेबसाइट मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करके डेथ सर्टिफिकेट जो है यहाँ पर बना सकते हो। इसके अलावा अगर आप जो है बर्थ सर्टिफिकेट भी बनाना चाहते हो, जन्म प्रमाण पत्र, तो आप यहाँ पर जो है बर्थ सर्टिफिकेट लिखेंगे और इसके बाद जो है स्टेट का नाम लिख देंगे तो यहाँ पर जो है आ जाएगा। आप जो है उस पर क्लिक करके बर्थ सर्टिफिकेट भी बना सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अगर आपको जो है आय जात निवास प्रमाण पत्र बनाना है, बर्थ डेथ सर्टिफिकेट बनाना है, तो आप जो है इस वेबसाइट पर आकर के सर्च करके भी बना सकते हो। और जब आप धीरे धीरे बनाना शुरू करेंगे तो आपको खुद जो है अपने स्टेट की वेबसाइट याद हो जाएगी और आप डायरेक्ट जो है गूगल में अपने स्टेट की वेबसाइट को भी सर्च करके डायरेक्ट उस पर जा सकते हो। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको राशन कार्ड का काम करना हो तो आप कैसे करोगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि अगर आप जो है राशन कार्ड नया बनाना चाहते हैं या फिर जो है राशन कार्ड में नए मेंबर को ऐड करना चाहते हैं या फिर वहां से मेंबर को हटाना चाहते हैं, ये सब काम करने के लिए आपको एक CSC ID लेनी होगी या फिर आप चाहें तो सहज jan seva kendra एक होता है उसकी भी आईडी और पासवर्ड ले सकते हैं। सीएससी का आईडी और पासवर्ड ले लीजिए या फिर सहज का। इसके बाद जो है आप राशन कार्ड नया बना सकते हैं। राशन कार्ड में कोई सुधार करना हो तो कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसके अलावा भी और भी बहुत सारे काम हैं, जैसे कि राशन कार्ड की लिस्ट देखना हो, उसे प्रिंट करना हो, ये सारे काम भी जो है जन सेवा केंद्र पर आते रहते हैं। तो वो सारा काम आप कैसे करोगे, उसके लिए दोस्तों N F S A dot G O V dot in की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको जो है इस पर जाना होता है। जब आप गूगल में एन एफ एस से सर्च करेंगे तो वेबसाइट आ जाएगी। आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो आप नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल पर आ जाएंगे। यहाँ पर जो है सभी के सभी स्टेट दिए गए हैं। आप अपने स्टेट पर क्लिक करके अपने राज्य में, अपने जिले का, अपने गांव की राशन कार्ड की लिस्ट को देख सकते हो, उसको डाउनलोड कर सकते हो। और कोई कस्टमर अगर आपकी दुकान पे आया है, प्रिंट करवाना चाहता है, राशन कार्ड की फोटोकॉपी करवाना चाहता है, तो आप उसे प्रिंट करके भी दे सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आपको कोई भी पेंशन का फॉर्म भरना हो तो आप कैसे भरेंगे। जैसे कि वृद्धा पेंशन हो गया, विकलांग पेंशन हो गया, या फिर जो है विधवा पेंशन हो गया, तो ये सारे पेंशन का फॉर्म अगर आपके पास आता है तो आप कैसे भरेंगे, या फिर जन सेवा केंद्र वाले कैसे भरते हैं, कौन सी वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए भी मैं आपको गूगल पर लेकर आ चुका हूं और मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि अपने इंडिया के अंदर जितने भी स्टेट हैं, हर एक स्टेट में अलग-अलग वेबसाइट बनाई गई है पेंशन का फॉर्म भरने के लिए। लेकिन अगर आप जो है अपने स्टेट की वेबसाइट के बारे में जानना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आप गूगल पे आएंगे और यहाँ पर आपको लिखना है पेंशन। पेंशन लिखने के बाद जो है अब आपको अपने स्टेट का नाम लिख देना है। जैसे कि मान लीजिए अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो बिहार लिख देंगे। इसके बाद जो है इंटर बटन दबाएंगे, सर्च हो जाएगा। तो बिहार की जो पेंशन योजना का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ये है। आप इस पर क्लिक करके अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो पेंशन योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं और jan seva kendra वाले भी यहीं से जो है अप्लाई करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है खुल गया है। इस फॉर्म को आपको कंप्लीट भरना होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप जो है यूपी के रहने वाले हैं तो क्या काम करेंगे, पेंशन लिखेंगे और इसके बाद जो है अपने स्टेट का नाम लिख देंगे। जैसे मैं यूपी लिख देता हूँ, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो यूपी की वेबसाइट आ जाएगी। आप इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप यूपी के रहने वाले हैं, यूपी के लोगों का पेंशन का जो है फॉर्म भरना चाहते हैं, चाहे वो वृद्धा हुआ, विकलांग हुआ या फिर निराश्रित हुआ या फिर जो है विधवा पेंशन हुआ, वो सारा का सारा काम यहीं से होता है। इसके अलावा जो है पेंशन की सूची वगैरह भी जो है इसी वेबसाइट से देखी जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप जो है दिल्ली के रहने वाले हैं तो आप जो है वही काम करेंगे, पेंशन लिखने के बाद अपने स्टेट का नाम लिख देंगे। मैं यहाँ पर जो है दिल्ली लिख देता हूँ। इसके बाद जो है एंटर की को प्रेस करेंगे तो दिल्ली की वेबसाइट आ जाएगी। आप जो है इस पर क्लिक करके इस वेबसाइट से जो है दिल्ली के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास पेंशन योजना का कोई भी फॉर्म आ गया है, अगर आप उसको अप्लाई करना चाहते हैं तो आप गूगल में आएंगे, लिखेंगे पेंशन, उसके बाद अपने स्टेट का नाम लिख देंगे। इसके अलावा एक और सरल तरीका ये है दोस्तों कि आजकल सभी लोग जो है यूट्यूब पर वीडियो बना करके डाल दिए हैं। आप चाहें तो उनकी भी वीडियो देख करके सीख सकते हैं। अलग अलग स्टेट के लोग हैं, अलग अलग स्टेट के बारे में आराम से वहाँ पर भरना बता दिए हैं, ठीक है। वैसे मैं भी आपको बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो के अंदर अगर बताने लगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ जिससे आप जो है ऑनलाइन सारा काम करना सीख जाओगे। बस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप जो है रेलवे टिकट बुक करना चाहते हैं तो आप कैसे बुक करेंगे। ज़्यादातर आपने देखा होगा jan seva kendra पर जो है रेलवे टिकट भी बुक किए जाते हैं। तो jan seva kendra वाले किन वेबसाइट का इस्तेमाल करके रेलवे टिकट को बुक करते हैं और आप जो है किस तरीके से कर सकते हैं, चलिए अब मैं आपको बताता हूं। तो देखिए जितने भी jan seva kendra वाले हैं वो दो वेबसाइट का इस्तेमाल करके ज़्यादातर बुक करते हैं। पहला है I R C T C dot co dot in, ये जो है इंडियन रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट है। आप इस पर जाकर के एक पब्लिक अकाउंट भी बना सकते हो और नॉर्मली अपने लिए या फिर अपने परिवार के लिए भी टिकट यहाँ से बुक कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपके पास jan seva kendra है और आप जो है टिकट निकालने का एजेंट बनना चाहते हैं, एजेंसी लेना चाहते हैं, तो आप ई रेल डॉट इन पर जाकर के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जब आप जो है ई रेल डॉट इन पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है बताया गया है कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देना होगा फर्स्ट टाइम, और इसके बाद जो है आप एजेंट बन जाएंगे। एजेंट बनने के बाद जो है आपको कमीशन भी मिलता है। अगर आप स्लीपर बुक करेंगे तो बीस रुपया और अगर आप जो है एसी बुक करेंगे तो चालीस रुपये तक पर टिकट आपको कमीशन मिलता है। तो दोस्तों इन दोनों वेबसाइट से जो है रेलवे टिकट बुक किए जाते हैं, बस आपको इतना ध्यान देना है। आप आईआरसीटीसी का फ्री अकाउंट बना करके अपना और अपने परिवार वालों का जिनका भी टिकट निकालना चाहो निकाल सकते हो। और अगर आप जो है एजेंट बनना चाहते हैं तो आपको इसका जो है आईडी और पासवर्ड लेना होगा, जिसके लिए आपको कुछ पैसे देने होंगे, तब जो है आप इसका एजेंट भी बन पाओगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि आईआरसीटीसी का अकाउंट कैसे बनाया जाता है और इससे टिकट कैसे बुक किया जाता है, इसके बारे में मैंने बहुत पहले ही वीडियो बना दिया है, बहुत अच्छे तरीके से मैंने उसके अंदर बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि फ्लाइट का टिकट अगर बुक करना हो तो कैसे किया जाता है और jan seva kendra वाले कैसे करते हैं। तो देखिए जिस भी फ्लाइट का टिकट आपको बुक करना है उसकी वेबसाइट पर जाना होता है। जैसे कि आपको गो इंडिया गो का टिकट बुक करना है तो आपको इस वेबसाइट पर जाना होगा। इसी तरीके से अगर आपको एयर इंडिया का टिकट बुक करना है तो आपको एयर इंडिया डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाना होगा। इसी तरीके से जितनी भी फ्लाइट है, जितनी भी कंपनियां अपनी फ्लाइट चलाती हैं उनकी अलग अलग वेबसाइट है, उन वेबसाइट पर जाकर के आप फ्लाइट टिकट भी बुक कर सकते हो। जब आप जो है गूगल में गो इंडिया गो सर्च करोगे तो ये वेबसाइट आ जाएगी, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है आपको कुछ डिटेल डालनी होगी, जैसे कि आप कहाँ से कहाँ तक यात्रा करना चाहते हैं, किस डेट को यात्रा करना चाहते हैं। इसके बाद जो है सर्च फ्लाइट पे क्लिक करके आप अपनी फ्लाइट को बुक कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से आपको एयर इंडिया पर भी ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस जगह का नाम बताना है जहां से जहां तक आपको जाना है, डेट बतानी है। इसके बाद जो है आप यहाँ पर भी जो है टिकट बुक कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर फ्लाइट का टिकट बुक करना है या फिर कहें जो भी jan seva kendra वाले फ्लाइट का टिकट बुक करते हैं वो इन्हीं वेबसाइट से करते हैं। जितनी भी फ्लाइट हैं अलग अलग कंपनी की हैं अलग अलग उनकी वेबसाइट है, उन्हीं वेबसाइट पर जाकर के टिकट बुक किया जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे से भी फ्लाइट के टिकट बुक किए जाते हैं। आप उनसे भी जो है फ्लाइट की टिकट बुक कर सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि बिजली बिल कैसे चेक किया जाता है या फिर कैसे जमा करना होता है। आपने देखा होगा जन सेवा केंद्र वाले जो है बिजली बिल भी जमा करते हैं। बिजली बिल जमा करना बहुत ज़्यादा आसान है। चलिए मैं आपको ये प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। देखिए हम जो है गूगल पे आ गए हैं और अगर हमें बिजली बिल चेक करना है तो हम बिजली बिल लिखेंगे और इसके बाद जो है चेक और इसके बाद जो है जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं, जैसे कि अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो बिहार लिखिएगा, दिल्ली, यूपी, इसके बाद झारखंड, इसके बाद पंजाब, जिस भी राज्य के रहने वाले हैं आप अपना राज्य लिख दीजिएगा। इसके बाद एंटर की को प्रेस करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी। आप इस वेबसाइट को ओपन कर लीजिएगा और इसके अंदर जो है आप अपना उपभोक्ता संख्या डाल करके सबमिट करेंगे तो चेक भी कर पाएंगे और वहां पर जो है जमा करने का भी ऑप्शन दिया गया होता है, आप उस पर क्लिक करके जमा भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं, मैं यूपी का रहने वाला हूं तो हम यूपी सर्च करेंगे और यहाँ पे देखिए यूपी की वेबसाइट आ गई है, हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है हमारे सामने अकाउंट नंबर मांगा जाएगा, हम इसके अंदर अकाउंट नंबर डाल करके ये वाला कैप्चा सेम इसके अंदर डाल करके सबमिट करेंगे तो हमारे सामने जितना भी हमारा बिजली का बिल है वो दिखाई देगा। नीचे की साइड में जो है पे का ऑप्शन मिलता है, पे पर क्लिक करके जितना भी बिल हम पे करना चाहते हैं वो अमाउंट डालने के बाद जो है हम पे कर देंगे अपने फोन पे पेटीएम से, तो बिजली का बिल पे हो जाता है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों जन सेवा केंद्र पर इसके अलावा और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे फोटोकॉपी करना, फोटो बनाना, लेमिनेशन करना, प्रिंट आउट निकालना, इसके अलावा अन्य तरह के फॉर्म भरना, जैसे कोई जॉब वगैरह आ गई है, कोई रिजल्ट आ गया है या फिर कोई एडमिट कार्ड डाउनलोड करना हो, उसे प्रिंट करके देना हो, तो ये सारे काम भी जो है जन सेवा केंद्र पर होते हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, फोटोकॉपी करना, फोटो बनाना, लेमिनेशन करना, प्रिंट आउट निकालना, ये सारे के सारे काम जो है मैं आप सभी लोगों को GULAB GURU वाले चैनल पर आधे से ज़्यादा सिखा दिया हूँ और भी मैं सिखा दूंगा। ठीक है, जिसमें मैंने फोटो बनाना और प्रिंट आउट निकालना और लेमिनेशन करना, ये तीन चीज़ें सिखा दी हैं। बस जो है फोटोकॉपी करना सिखाना है वो भी मैं आपको सिखा दूंगा। इसके लिए जो है GULAB GURU चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों अन्य तरह के फॉर्म भरना, जैसे कोई नई नई जॉब आ गई है, नया एडमिट कार्ड आया है, या फिर रिजल्ट देखना है, या फिर जो है ट्रिपल सी का फॉर्म भरना है, या फिर और भी जितने भी अन्य तरह के फॉर्म भरे जाते हैं, उन सभी की जानकारी आपको डिजिटल GULAB GURU चैनल पर मिल जाएगी। ठीक है, तो आपको क्या काम करना है कि GULAB GURU चैनल को और डिजिटल GULAB GURU चैनल को दोनों को जो है सब्सक्राइब करके रख लेना है। मैं आपको जो है jan seva kendra पर जितने भी काम होते हैं ना, उसको मैं आपको प्रैक्टिकल एक एक वीडियो में कर करके आपको अच्छे तरीके से समझा करके पूरी कंप्लीट जानकारी दूंगा डिजिटल GULAB GURU चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हर एक टॉपिक को बड़े अच्छे तरीके से समझाना, उसको करके दिखाना थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और वीडियो अगर बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाए तो देखने में मज़ा भी नहीं आता है। तो ओवरऑल मैंने इस वीडियो के अंदर आपको वो वो मेन मेन जानकारियाँ दे दी हैं जो एक jan seva kendra पर काम करने के लिए हमें जानना जरूरी होता है। अब ये जानकारियाँ आपको पता चल गई हैं। आप चाहो तो खुद से जो है यूट्यूब पर सर्च करके इन सभी पे वीडियो देख सकते हो, या फिर अगर आप केवल मुझसे ही सीखना चाहते हैं तो आप जो है इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। इसके अलावा मैं आपको एक और जानकारी बता देना चाहता हूँ कि अन्य तरह के जितने भी फार्म निकलते हैं वो अलग-अलग वेबसाइट पर निकलते हैं और सभी वेबसाइट को याद करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो उस कंडीशन में एक सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि देखने में कुछ इस तरीके से आपको मिलती है। इस वेबसाइट पर जितनी भी नई नई जॉब आती हैं, जितने भी एडमिट कार्ड आते हैं, जितने भी रिजल्ट आते हैं, इसके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से जितने भी नए नए योजनाएं आती हैं उन सभी योजनाओं के बारे में भी आपको इस पोर्टल पर यानी कि इस वेबसाइट पर जानकारी मिल जाती है। तो आपको केवल एक वेबसाइट को याद कर लेना है, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम। जितने भी jan seva kendra वाले हैं ना, वो इसी वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं। कोई भी फॉर्म भरना हो, कोई भी एडमिट कार्ड, कोई भी जो है रिजल्ट देखना हो, वो सारे के सारे लिंक यहाँ पर दिए गए होते हैं। अब दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो भी वेबसाइट बताई है, जो भी जानकारियाँ बताई हैं, वो मैंने आपको प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाया है। इसका कारण ये है कि ये वीडियो पहले से ही बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है और मैंने अगर एक एक टॉपिक को पूरा डिटेल में उसको करके लाइव जो है दिखाने लगा तो वीडियो कई घंटों का बन जाएगा, फिर जो है मज़ा भी नहीं आएगा। तो जितनी भी जानकारियां मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताई है उसमें से बहुत सारी जानकारियों के ऊपर मैंने बहुत पहले ही वीडियो बना दिया है जो कि आपको डिजिटल GULAB GURU चैनल पर मिल जाएगा। आप इस चैनल पर जाकर के उन सभी वीडियो को देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जितना भी मैंने काम और जितनी भी वेबसाइट इस वीडियो के अंदर बताई है, इसके अलावा और भी बहुत सारे काम जो है jan seva kendra पर किए जाते हैं। बहुत सारी वेबसाइट भी हैं जो कि इस वीडियो में बताना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि अगर आप जो है jan seva kendra पर काम करना सीखना चाहते हैं तो आप डिजिटल GULAB GURU चैनल को जरूर से जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। इस पर मैं आपको वही सारे वीडियो देता हूं जो jan seva kendra पर लोग काम करते हैं, उन्हीं टॉपिक पर मैं वीडियो यहाँ पर बनाता हूँ। जैसे कि मैं आप देख सकते हो पीएम किसान का मैंने बनाया है, इसके अलावा पेंशन का भी फॉर्म मैंने भरना बताया था, इसके बाद आधार कार्ड से पैसे कैसे निकालते हैं वो भी बताया था। तो बहुत सारे वीडियो मैंने इस पे बनाए हैं, आप उसे देख लीजिएगा। कहने का मतलब ये है कि जितने भी आपके सवाल थे उन सभी सवालों को मैंने स्लाइड बाय स्लाइड यहाँ पर लिखा और उसके ऊपर मैंने फिर से जो है प्रैक्टिस की, फिर आप सभी को उन सभी के बारे में अच्छे तरीके से समझाया। और अगर आपके मन में और भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं आपको ज़रूर उसका रिप्लाई दूंगा। और वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ी तो वीडियो बना करके भी आपको प्रैक्टिकल समझाऊंगा। इसी तरीके से हम लोग और भी jan seva kendra के बारे में ढेर सारे वीडियोस, ढेर सारी जानकारियां सीखते रहेंगे।
आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोनों चैनल को। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।